आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉग की Layout Setting कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, ब्लॉग की layout setting करना बहुत ही इजी है और करना भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये सेटिंग होती है थीम किस तरह, जिस तरह की आप थीम सेलेक्ट करेंगे उसी तरह की आपकी सेटिंग भी होगी। और दोस्तों, ये कैसे होगी ये बताऊंगा इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हां, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपने ब्लॉगर की Layout Setting कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने पीछे काफी वीडियोस बनाए हैं कि अकाउंट कैसे बनाएं, आप ब्लॉगर में अकाउंट कैसे बना सकते हैं, ब्लॉगर में पोस्ट कैसे लिख सकते हैं चैट जीटीपी के थ्रू, आप ब्लॉगर की थीम कैसे लगा सकते हैं, ब्लॉगर की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, और तो और अपने ब्लॉगर पोस्ट को गूगल सर्च में कैसे ला सकते हैं। दोस्तों, ये अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। आपको आई बटन पर भी एक दो वीडियो के लिंक मिल जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Layout Setting कैसे करेंगे। ये करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, इससे आपकी जो वेबसाइट है वो प्रोफेशनल लगती है। अगर आपकी वेबसाइट प्रोफेशनल ही नहीं है तो उसे देखेगा भी कोई नहीं दोस्तों। लोग क्लिक तो ज़रूर करेंगे, उन्हें मिलेगा ही नहीं, वो देख के ही भाग जाएंगे। इसीलिए आपको अपने ब्लॉगर की जो थीम है उसे अच्छी से सेट करना है दोस्तों। उस पर मैंने वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं और अपनी एक थीम सेट कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आप Layout Setting करके प्रोफेशनल थीम कैसे बना सकते हैं, यानी अपनी वेबसाइट को प्रोफेशनल कैसे बना सकते हैं। पर दोस्तों, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे।
दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉग पोस्ट की यानी ब्लॉगर की Layout Setting कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, उसके लिए आपको ब्लॉगर पे आना है। अब ब्लॉगर पे दोस्तों आपको पता ही है, मैंने पहले ही काफ़ी वीडियोस में बता रखा है कि ब्लॉगर पे आप कैसे आइएगा। आप दोस्तों अपनी पोस्ट पे चले जाइएगा, जो भी आपकी पोस्ट है, ठीक है दोस्तों। जिस भी आपने बहुत सारी यहाँ देखिए, बहुत सारी यहाँ ब्लॉग्स बना सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है उसका आप कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको पहले दिखा दूं कि ये कैसे करता है काम। ये देखिए, ये हमारी थीम है जो हमने थीम यहाँ सेट कर रखी है। दोस्तों, मैंने आपको पहले भी काफ़ी वीडियोस में बता दिया है कि थीम कैसे सेट करें, ब्लॉगर अकाउंट कैसे बनाएं। अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पर जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। पर दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉगर की Layout Setting कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, Layout Setting करना बहुत ही ईजी है। इसके लिए दोस्तों आपको अपने ब्लॉगर में आना है। ब्लॉगर में आने के बाद दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं layout, layout पे क्लिक कीजिएगा। Layout की सेटिंग दोस्तों आपकी थीम के हिसाब से होगी। जैसे आपकी थीम है, जैसे ये हमारी थीम है दोस्तों डेवीफाई, ठीक है, डेवीफाई ये थीम है वर्जन 1.0। दोस्तों इस पे आपकी जो थीम होगी उस हिसाब से यहाँ layout आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो कैसे है देखिए, सबसे ऊपर है theme options, theme option Facebook S D K, यानी आप अपना फेसबुक का यहाँ कोई लिंक दे सकते हैं। फेसबुक का लिंक वैसा नहीं दोस्तों, अपने पेज का या अपने आ, किसी उसका बनाया है कि लाइव का आपको यहाँ देना पड़ेगा, तो वो आपकी मर्जी है। जब आप वो दे देंगे, यहाँ सब इंस्ट्रक्शंस लिखी हैं दोस्तों, मैं आपको अपनी वेबसाइट में भी दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरह से ये जो फेसबुक वगैरह आता है, इस तरह से आप इसे रीड मोर जो है ये देखिए यहाँ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसको सेव कर दीजिएगा, कैंसल। उसके बाद दोस्तों डिफ़ॉल्ट थीम है, थीम डिपेंड करता है दोस्तों आपके फ़ोन पर, जो आपकी थीम है, यानी जो आप आप थीम रखी है आपने उसके ये डिफ़ॉल्ट थंबनेल आप दे सकते हैं, कैप्शन लिंक कोई दे सकते हैं या इमेज दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये जॉसन विजिबल है, तो आप इसमें भी करना चाहें। दोस्तों मेन मेन सेटिंग मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए यहाँ सबसे मेन सेटिंग जो है वो है हेडर लोगो। हेडर लोगो पे आप यहाँ क्लिक करेंगे एडिट पे। एडिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ आप अपने जो वेबसाइट है, जैसे ये मेरी वेबसाइट है दोस्तों, ये इसका नाम है अर्न मनी ऑनलाइन, यानी अर्न ऑनलाइन मनी। ठीक है, तो इसको हम यहाँ से इसका नाम दे सकते हैं। इसके नाम के बाद दोस्तों यहाँ कैप्शन दे सकते हैं, जो भी हम कैप्शन देना चाहें। और दोस्तों देखिए यहाँ लिखा है डेविफाई, यानी हम वो जो हमारी वेब थीम के ऊपर ये नाम है, इस नाम को हम चेंज कर सकते हैं या फोटो को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, या अपलोड इमेज फ्रॉम कंप्यूटर, आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ चूज फाइल पे क्लिक कीजिएगा और जो भी थीम आपने आ, सेट की होगी दोस्तों उस थीम को यहाँ आप सेट कर सकते हैं, रख सकते हैं। जैसे कोई ये थीम ले लीजिएगा, किसी भी तरह की कोई थीम आप जिस भी तरह का आपका ये है वेबसाइट है उस तरह की आप अपना लोगो बना के वो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ आप सेव कर देंगे अपने, सॉरी अपने जो लोगो है उसको श्रिंक भी कर सकते हैं, बड़ा या छोटा भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सेव कर देंगे। ये जो आप डेविफाई दिख रहा है इसकी जगह दोस्तों आपको अपना लोगो दिखेगा। ठीक है, जो आपका लोगो होगा वो दिखेगा। उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं लिंक लिस्ट में, हेडर मेनू। लिंक लिस्ट में दोस्तों जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ लिंक लिस्ट आ जाएगी। जैसे जो भी आप लिंक लिस्ट सेंड करेंगे, देखिए जैसे मैं आपको बता देता हूँ, ये होम है, फीचर है, मेगा मेनू है, डॉक्यूमेंट्स है, डाउनलोड दिस टेम्पलेट्स। आप यहाँ पर इन सब चीज़ों को, जैसे होम फीचर, डाउनलोड टेम्पलेट्स है ना, इन सब चीज़ों को दोस्तों आप यहाँ सेट कर सकते हैं। जो भी आपको चाहे वो आप यहाँ सेट कर सकते हैं। सेव करेंगे तो आप यहाँ ऐड भी कर सकते हैं, तो आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना है मेन पोस्ट पे। ये देखिए मेन पोस्ट है, मेन पोस्ट पे जो ब्लॉग पोस्ट लिखा है आप इस पर क्लिक करेंगे एडिट में। तो एडिट में ये देखिए number of post posts sorry post on main page, यानी आपके जो मेन पेज है, जैसे देखिए मेरा मेन पेज है, अभी इसमें तीन पोस्ट हैं दोस्तों, कोई ज़्यादा पोस्ट नहीं है, तीन पोस्ट है सिर्फ। तो यहाँ दस कर सकते हैं, पाँच कर सकते हैं, तीन कर सकते हैं, जो भी ये पोस्ट पेज लाइक लिंक्स, ठीक है, आप रीड मोर यहाँ कुछ भी आगे कर सकते हैं, इसके आगे कुछ लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ देखिए ये लिखा है शो ऑथर, शो ऑथर, या आप यहाँ इसको आप अपना नाम जैसे ये आ रहा है, देखिए दोस्तों मैं आपको दिखा दूं, देखिए अर्न मनी ऑनलाइन यानी ऑथर, बाय ऑथर, ठीक है। तो आप यहाँ से इसको हटा सकते हैं, बाय को हटा सकते हैं, ऑथर नेम यहाँ आप कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आप अभी देखिए यहाँ पर शो पब्लिश टाइम, आप टाइम यहाँ कैंसिल कर सकते हैं कि आपने कब यहाँ पोस्ट की है, कितना कमेंट आप सेट कर सकते हैं, टैग्स लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ आप इस तरह की कुछ सेटिंग्स कर सकते हैं। फिर से सेव कर देंगे तो वो सेव हो जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद आते हैं हम इस पेज में जो है साइड बार, ठीक है दोस्तों। साइड बार में क्या करेंगे, ये जो है add a gadget, add a gadget दोस्तों आपके लिंक्स ऐड करने के लिए होता है। अगर आप ऐड लगाना चाहते हैं एडस्टेरा की या गूगल्स की, तो यहाँ से आप उसे कर सकते हैं। इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ब्लॉगर पे एडस्टेरा की एड्स कैसे लगाएं, तो उस पर मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। उसके बाद देखिए दोस्तों फॉलो अस है, पॉपुलर पोस्ट है, सब्सक्राइब अस है, तो ये कहाँ होता है, ये मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए ये फॉलो अस है, ठीक है दोस्तों। जब फॉलो अस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ जो आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स होंगे वो यहाँ नंबर ऑफ दिखना शुरू हो जाएगा, कितने चाहिए आपको। जैसे हम यहाँ चलिए फेसबुक होता है, इंस्टाग्राम होता है, टेलीग्राम, ट्विटर, यूट्यूब, चार चीज़ें रख देते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद देखिए फेसबुक है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, स्पाइस है, स्काइप है, सॉरी, जो, जो भी आप लिंक रखना चाहें दोस्तों वहाँ आप लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक दे सकते हैं अपने पेज का, अब यूट्यूब चैनल का लिंक दे सकते हैं दोस्तों, आप ट्विटर का लिंक दे सकते हैं, फेसबुक का। जब आप ये लिंक देंगे सेव कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। सेव करने के बाद दोस्तों उसके बाद ये देखिए नीचे आप जो भी लिखना चाहिए, you met like, यानी आप कोई और देख, देखिए मैं आपको बता देता हूँ साथ साथ में दोस्तों मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए अब भी इसमें दोस्तों आ, मेरे एक्चुअली पेज पे सिर्फ तीन ही पोस्टेज है, इसीलिए ये कुछ एक चीज़ें नहीं आती है, आपकी जितनी ज़्यादा होंगी उसी हिसाब से आ जाएंगी। ये देखिए ये सारी चीज़ें हैं, आप इन्हें यहाँ एडिट करके सेट कर सकते हैं। अब दोस्तों इस इसी तरह से ये फुट, इसको बोलते हैं फुटर, फुटर, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए फुटर क्या है, मैं फुटर भी आपको दिखा देता हूँ। ये होता है दोस्तों फुटर, इसको कहते हैं फुटर। अब कैटेगरी है, मेन टैग, मेन टैग्स है, तो यहाँ आप देखिए अबाउट अस, फॉलो अस, यहाँ आप लिख सकते हैं, कैटेगरी डे डाल सकते हैं, मेन टैग्स डाल सकते हैं, लेटेस्ट पोस्ट यहाँ डाल सकते हैं, पॉपुलर पोस्ट। अब दोस्तों ये आप जो ऊपर लिख रहे हैं add a gadget, add a gadget means कि आप यहाँ ऐड लगा सकते हैं, किसी चीज़ का लिंक दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कैसे देंगे, ऐड अ गैजेट पे जाएंगे, ऐड अ गैजेट पे H T M JavaScript पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ आप टाइटल मत कुछ मत दीजिएगा, यहाँ आप डायरेक्ट अपना लिंक डालकर कोई भी उसे सेव कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह से सब जब आप सारी सेटिंग कर लेंगे, सबसे मेन काम आएगा दोस्तों सेव करने का। सेव ये वाला, ये देखिए आपके राइट साइड में आपको दिख रहा है सेव, इसे करना ना भूलिएगा। अगर दोस्तों आप इसमें चेंजेस करते हैं तो आपकी, देखिए मैं आपको चलिए एक चेंज करके बता देता हूं अपना मेन हेडर पे आ जाते हैं हम, हेडर लोगो। ठीक है दोस्तों, अब हम अपना ये जो आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं डीवी फाइव, ये देखिए चेंज हो जाएगा। अब यहाँ अपलोड पोस्ट पे जाएंगे, चूज अ फाइल पे जाएंगे। अब हमने जो दोस्तों ये मान के चलिए ये है हमारा हेडर लोगो, हमने ये बना के रखा है। ठीक है दोस्तों, ये अल्टीमेट डिज़ाइन है, कोई कोई भी डिज़ाइन हो सकता है। चलिए इसको रहने दीजिए, पिक्चर में आ जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, चलिए कोई भी हम यहाँ अपना एक पोस्ट ये ये इसे रख लेते हैं। ठीक है, ओपन करेंगे, ये देखिए यहाँ ये सेट हो जाएगा। अपलोडिंग इमेज हो रही है, अपलोडिंग, ये ये देखिए ये इमेज आ गई दोस्तों। अब हम इसे सेव करेंगे। सेव करने के बाद दोस्तों देखिए ऐसे थोड़ा येलो कलर दिखेगा आपको। फिर दोस्तों इसे सेव करना ना भूलिएगा। जैसे ही सेव करेंगे देखिए सेविंग आ गया। जैसे ही दोस्तों ये सेविंग सक्सेसफुल होगा तो देखिए अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इस तरह का है। देखिए सेविंग सक्सेसफुल। ठीक है दोस्तों, अब हम मैं इसे रिफ्रेश करके बताता हूँ। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों ये चेंज हो गया। तो इसी तरह से आप अपना लोगो या कुछ भी दोस्तों चेंज कर सकते हैं, यानी अपने जो आपकी थीम है दोस्तों उसकी सेटिंग कर सकते हैं आप। Layout setting मीन्स कि जो आपकी थीम है आप उसकी सेटिंग बड़े आराम से कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको अभी तक ब्लॉग पोस्ट नहीं बनाया है, आपने ब्लॉगर पे काम शुरू नहीं किया है, तो आप चैनल पर जाकर ब्लॉगर से रिलेटेड मेरे सारे वीडियोस को देख सकते हैं। उसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है ब्लॉगर, तो आप वहां जाकर उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आपको कुछ और इसमें चाहिए होगी जानकारी तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों चलिए मिलते हैं आगे।
तो देखा आपने कितना आसान है Layout Setting करना। तो दोस्तों अब आप भी अपने ब्लॉगर वेबसाइट की Layout Setting ज़रूर कीजिए और अपने ब्लॉगर पोस्ट को professional बनाइए, यानी अपनी ब्लॉगर की वेबसाइट को professional वेबसाइट बनाइए। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब, जी हाँ सॉरी शेयर, और साथ में सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यही प्यार तो हमें मिलता है। And I like your like.